36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सिनी लाल रंकी सडकों के द्रश सामने आते हैं। उस पर मेरे प्रतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपालना करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है। महोदय आज इन मानवा दिकारों के कारण इन आतंक्यों के बंगलों की आकाओं की नाकफनी हसती है और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है। जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना चीक चीक कर ये कहती है कि प्यार भी भर पूर गया मांग का सिंदूर गया नन्हेनों निहालों की लंगोटियां चली गई छोटी छोटी पेटियों की चोटियां चली गई और आप के लिए तो एक आदमी मराहस साहब मेर गर की तो रोटियां ही चली गई महुद है किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं परन्तु आज मानवाधिकारों के कारण हमारे इसके जवान इस कदर बंदे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्योंकि महुद है भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है वो यह जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने को ये तै करना पड़े या ना पड़े की वो खिसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर जो है डोज़िको लगे है या ना पुल को श्रिंगार दो ये मुम्किन नहीं और एक वीर को जहनकार दो ये मुम्किन नहीं जो हात बांदे सेना के ऐसे मानवाधिकार का पालन संभब नहीं महोदै आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंकवादियों इन पत्थरवाज उसे डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो अभी 400 मिटर तक जाएगी और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई तो महोदै हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है और म फिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हमी तो बुनियाद हैं आंत्रिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदै जब पुलवामा में 44 जवान सहीद हुए 36 गर में 76 जवान सहीद हुए तो को इमानवादिकार के ज्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बेटी अपनी भारती सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूं कि उस घर में सीने में गार दो महोदैं अंत में अपनी वाणी को विराम की और ले जाते हूए मैं सर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नयाएक प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोच नियाले के कोलों के आगे दर्ती के घोर गुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बंब से रक्षा के बल एटम बंब ही कर सकता है जैहिन चैभर